होमोफोबिया के ऊपर जब बात होती है कि ये इतने इनके आइडिया डिस्कनेक्ट और जो स्कॉलर्स वेस्ट में रहते हैं इस्लामिक स्कॉलर्स, उनका व्यू थोड़ा थोड़ा सा सर वो ट्वीक करके बात करते हैं।
हम्म।
वो इतना खुल के नहीं इसको, वो ये नहीं कहते ओ ये तो जी बड़े क्रिमिनल लोग हैं, बड़े बुरे लोग हैं, ये तो वो हो, हो बुरा हो गया वगैरह। वो थोड़ा इसको टैकल और तरीके से करते हैं। वो कहते हैं देखे इंसान ने जो करना कर ले, लेकिन हम एज अ मुसलमान वो उसको इस्लाम इसको इंडोर्स नहीं करता, you know और तरह का। तो ये इनकी अकीलीस हील है जो अभी हमने बात की ना कि आपको सिंध हाई कोर्ट ने टिकटॉक बैन की इस वजह से क्योंकि उसके अंदर एलजीबीटीक्यू को प्रमोट किया जा रहा है। तो उसी तरह दुनिया इसको नहीं मानती। हमने आपको बताया कि दुनिया आपको डंडा फेरेगी, अमेज़न आपको डंडा फेरेगा, माइक्रोसॉफ्ट वगैरह जो भी इंटरनेशनल कंपनी है आपको डंडा फेरेंगी। उसी तरह इनको बाहर भी डंडे फेरने शुरू होते हैं। ये देखें यासिर कादी सर, यासिर
यासिर काजी जो कैंसिल हुआ है ना वैसे, हाँ।
ये यासिर कादी कैंसिल हो गया है ओवर his LGBTQ views. और इसमें तो ये हमने पिछले हफ्ते थोड़ी सी बात की थी। और इसमें इन्होंने क्या कहा, Prominent US Muslim theologian Yasir Qadhi जो है, he said he has been cancelled by an unnamed European university because of his normative Islamic views on same-sex relation. यानी यासिर कादी ने कहा कि मुझे बैन कर दिया गया है एक अननोन यूरोपियन यूनिवर्सिटी से क्योंकि मेरे होमोसेक्सुअल्स के बारे में खास तरह के व्यूज हैं। इस्लाम जो है बड़ी सख्ती से होमोसेक्सुअल होमोसेक्सुअलिटी को मना करता है, लेकिन मुसलमान जो है बड़े हम पे जुल्म हो रहा है वेस्टर्न कंट्रीज में कि हमें सेकुलर और लिबरल व्यूज पे कंफर्म करना पड़ेगा। यानी इनके ऊपर जुल्म हो गया है सर, इनके ऊपर जुल्म हो गया है कि अगर कोई दो गेज हैं तुम उनकी मां बहन एक ना करो।
हम्म। हम्म।
बड़ा जुल्म हो गया आपके ऊपर। पिछले हफ्ते मैंने वो
यही तो बात है ना, ये देखे ना, ये वन साइड व्यू इनका इतना बड़ा है कि ये सोच ही नहीं सकता इस बारे में। और यासिर काजी जो है ना वो कभी भी नहीं कर सकता ये बात, मगर अगर ये इन बातों पे कैंसिल होने शुरू हुए हैं तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि देखें आ, मरियम नमाजी जो है किसी यूनिवर्सिटी में जाती है तो उसके साथ क्या सलूक होता है, वो आपने वीडियो देखी हुई है ना कि पूरे का पूरा मरियम नमाजी नहीं बोल सकती, ये बोल सकते हैं यूनिवर्सिटियों में जाके, वो उसे इस्लामोफोब डिक्लेयर किया है, ठीक है।
हाँ,
हालांकि मरियम नमाजी हर सेल्फ जो है वो आपको पता है कि फार लेफ्ट है, ठीक है, उसको नहीं बोलने देते कि वो इस्लाम के खिलाफ बोलती है, ठीक है।
हाँ, वो तो कहती है मुसलमान रेफ्यूजियों को ट्रक भर भर के लाओ यूरोप में, वो तो ये कहती है।
और ये हाँ, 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 तो ये जो है ये उसको उसको नहीं बोलने देते। यासिर काजी जैसे लोग जो है यूनिवर्सिटियों में बोल सकते हैं, कितना बड़ा बड़ी बात है। तो भाई वो तो प्रो एलजीबीटीक्यू राइट्स है, वो प्रो वुमन राइट्स है, वो तो मतलब she is as liberal as one gets ना, तो ये ये लोग बोल सकते हैं, वो नहीं बोल सकती।
हम्म।
हम्म।
और अब ये क्या अच्छा तो इसमें इन्होंने डिटेल दी है कि मुझे मैंने कुछ एलजीबीटीक्यू के ऊपर जो कमेंट्स किए थे और मेरे खिलाफ वो लॉबिंग की गई है।
हम्म, हम्म। हम्म।
<laughs> बताया यूनिवर्सिटी को इनके रेफरेंसेस भेजे गए हैं।
हम्म।
यासिर कादी के पुराने बयानात भेजे गए हैं कि आपने ये क्या चवलें मारी हुई हैं और इसलिए
मगर ये इसके साथ इसके साथ काम डाला किसी एथियस्ट नहीं होगा।
हाँ, तो यही है ना, ऐसे ही होगा ना।
मुझे लगता है। अच्छा है, अच्छा है।
और ये मेरा फिर मैसेज है, जो बाहर के मुल्कों में रहते हैं, इन उलमाओं को दीवार के साथ लगाओ, इनसे पूछो कि आपके होमोसेक्सुअल्स के बारे में क्या व्यूज हैं।
हम्म, हम्म। हम्म। क्या? हाँ। वुमेन राइट्स होमोसेक्सुअल।
वो अब वो जमाना नहीं है कि मस्जिद में जो बैठा हुआ, जब अपनी देसी मस्जिद में बैठा वो तो कह देगा ये तो ये है तो मारो इन्हें तो वो करो।
हाँ।
Those people are irrelevant, उनको हम टैकल और ये जो बड़े-बड़े जो फैंसी किस्म के स्कॉलर्स हैं, येल यूनिवर्सिटी से पीएचडी है, मदीना यूनिवर्सिटी से पीएचडी है, these fancy ones, इनको ये जो बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटियों में जाके, ऑक्सफोर्ड कैम्ब्रिज में जाके स्पीचेस देते हैं,
हम्म। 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 हम्म।
इनको वहां से कैंसिल तभी किया जा सकता है जब उनकी एडमिनिस्ट्रेशन, जैसे मैंने अली दावे को कैंसिल करवाया ना, अली दावे को फेल दिया ना, उन्होंने यूनिवर्सिटी ने कहा नहीं नहीं ये नहीं आएगा हमारी यूनिवर्सिटी में। उनको इस इनके क्लिप्स वो वाले भेजो कि ये हरकत है, ये भाई ये तो ये है, ये तो होमोफोब है, ये तो मिसोजिनिस्ट है, ये तो ये कहता है। तो that's why it's very important. और यासिर कादी के साथ यही हुआ, जो कि हम आपको बता रहे हैं कि ये पाकिस्तान में जो नॉर्मलाइज हेट की जा रही है कि टिकटॉक को बैन कर दो क्योंकि होमोसेक्सुअल्स में की वीडियोस उसमें आती हैं, अब गे की वीडियो आती है, और जुल्म, मैं, मैं वैसे सर इनकी विचार की देखा, मैं फिर इसको पढ़ता हूँ कि इस्लाम जो है होमोसेक्सुअल एक्ट को बड़ी सख्ती से नापसंद करता है और हमें प्रेशर डाला जा रहा है वेस्टर्न सोसाइटी में कि हमें सेकुलर लिबरल बिलीफ एलजीबीटी के क्यू के इश्यू पे ना हमें एक्सेप्ट करने पड़ेंगे। क्या एक्सेप्ट करने पड़ेंगे? अब देखें इनके, इनकी क्या, इनका प्रेशर से क्या मुराद है? इनका प्रेशर से मुराद ये है, ये पिछले हफ्ते बहुत बड़ी खबर थी, मैंने इंग्लिश वाली स्ट्रीम में शेयर की थी, उर्दू में मुझे वक्त नहीं मिला। यूके का एक की एक लिबरल कैंडिडेट को उन पे मोमनों ने हमला कर दिया इस वजह से बिकॉज उसने ये कहा, वो ये कह रही थी कि होमोसेक्सुअल्स के बारे में टॉलरेंस की स्पीच की एजुकेशन हमने स्कूलों में देनी है, तो मुसलमान उसके ऊपर टूट पड़े। उन्होंने कहा नहीं नहीं ये तो गंदे लोग हैं, इनके खिलाफ हमने नफरत फैलानी है, तो ये आपने नहीं करनी। तो ये इस तरह करते हैं, ये कहते हैं कि हमें इस चीज का हक होना चाहिए, नफरत फैलाने का हक होना चाहिए हमारे पास। आप जाती जिंदगी में जो आप बिलीव करते हो करते रहो। आप जाती जिंदगी में अगर ये बिलीव करते हो कि भाई मर्द को मर्द के साथ नहीं सोना चाहिए, ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
लेकिन आपको ये हक नहीं दिया जा सकता कि आप खड़े होके ऐलान करें कि ये बड़े गंदे लोग हैं, ये गलत काम करते हैं, वगैरह वगैरह। उनके खिलाफ नफरत नहीं फैला सकते। उसी तरह जिस तरह आप लोग कहते हैं इस्लामोफोबिया ना हो, जो कि मुस्लिम फोबिया होता है कि मुसलमान बड़े बुरे हैं क्योंकि ये ये करते हैं तो वो करते हैं, जो कि सही बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। इस्लाम के खिलाफ बात हो सकती है, होमोसेक्सुअलिटी के बारे में बात हो सकती है, होमोसेक्सुअल्स के बारे में नहीं बात हो सकती, लेकिन आप लोग होमोसेक्सुअल्स के बारे में बात करते हैं, तो ये प्रॉब्लम है आप लोगों की। मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे PayPal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।